आज बिल्लाहि में शेत्वानिर्वजीम बिस्मिल्लाहित रुष्मानिर्वानिर्वीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूं मौसीन दवाव और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूडन्ट सपोर्ट सर्विस इव यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की जो मेरी वीडिय से है तो चलिए दोस्तों हम आज की अपनी अपनी शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि इसकी रिक्वाइर्मेंट्स क्या है दोस्तों इसमें हमें एक केस दिया गया है जो कि है लेमन इफ पापुलर फूर्ट विच इस यूज तो एड़ स्लेवर इन तो फूड लेमन गिव फ्लेवर तो बैक गुड्स मरिंडाव सुष सेलिड ब्रसिंग डेशर्ट एंड द्रिंग इस और विटामिन सी वन फिस्टी एट ग्राम लेमन कैं प्रोवाइड ओवर थर्टी मिली ग्राम ऑफ विटामिन सी के लेमन के हवाले से हमें बताया गया है कि यह लेमन हो तो हमारे पास 30 मिली ग्राम जो है वो विटामिन सी जो है हम ले सकते हैं इन पाकिस्तान वेजिटेबल प्राइब शोग शार्प इंक्रीज दिरिंग दिमांथ और रमजान के अंदर जो है वो वेजिटेबल के प्राइस जहां वो इंक्रीज हुई है दा डिमांड लेमन में है यह आज बिलानगी दिमांड रमजान की अंदर वह वह विए इंक्रीज ओजा इन बिस मन्थ आस्रप्सिब्म जान Fut u कि सरे को इंक्रीज गरती हैишь पूस्पोज दा इनिशियल डेमांड कि土 ऌनके खुज गिवन बिलो इस्में क्वेश्व繼續 को बिलो इसमें क्यो P और इसमें हमारी quantitative demand जहा है वो 330-0.30 P है In the month of Ramadan, supply equation of lemon remained as above जो रमजान के महिने में हमारी जो supply है वो वो ही रहती है लेकिन जो हमारी demand की equation है वो change हो जाती है और QD is equal to 350-0.20 P तो ये हमारी जो है वो 350 हो जाती है 330 से और 0.20 P जो हो जाती है तो ये हमें case दे गया है और इसके बाद हमें से जो है वो तीन question पूछे गए है दोस्तों जो पहला question है वो आपको या पहली जो requirement है वो आपको screen के उपर नजर आ रही है इसमें हमें बताया गया है कि find the market clearing level of quantity and price of lemon before the demand change कि हमारी जो demand change होती है उससे पहले हमारा जो market clearing level है quantity और price का वो क्या होगी यह हमारी first requirement है दोस्तों मैं बताता चलूँ के हमारी जो marketing clearing level है वो हमारी जो है बराबर होती है हमारी जहां पे quantity demand जो है वो equal हो जाए quantity supply के तो आपको screen के उपर जो है वो एक formula भी नजर आ रहा है QD is equal to QS अब QD जो है वो quantity demand है और QS जो है वो हमारी quantity supply है दोस्तों हमें question के अंदर ही QD दिया गया है 330 minus 0.30 P और इसी तरहां अगर हम QS को देखें तो वो हमें दिया गया 260 जमा 0.40 P आप हमने इन दोनों को है वो equal रख लिया यानि 330 minus 0.30 P और equals 260 जमा 0.40 P आप देखें हमने जो दोनों constant value हैं उनको एक side पे ले गए और जिसके साथ P लगा हुआ है उसको हम एक side पे ले गए तो 330 जब आप 260 को इस side पे ले जाएंगे तो वो minus का हो जाएगा 330 minus 206 equals 0.40 P और प्लस जो है क्यूंकि यह इस side पे minus के साथ था तो इस side पे जाएगा तो plus आपका 0.30 P बन जाएगा तो 330 में से जब हमने minus किया 260 को तो हमारे पा जवाब 70 आ गया और जब हमने साथ पे 0.70, 0.70 वो खतम हो गया तो P की value जो है वो हमारे पाफ यानि price जो है वो हमारे पाफ 100 आ गई अब हम इस price को जो है चाहें तो हमारी जो quantity demand वाली equation है उसके अंदर enter कार लें चाहें तो हम लोग जो है इस price को अपनी supply वाली equation के अंदर एंटर कर लें तो हमारा जो जवाब है वो सेम आएगा तो हम मैंने जो है यहां पर value put की है quantity demand वाली जो equation है हमारी यानि 330 minus 0.30 P इस equation को लिए है आप यहां पर 260 जमा 0.40 दी लिए सकते हैं उसका भी जवाब जो है वो सेम आएगा तो यहां पर देखें 330 minus 30 P आ गया और P की value जो है वो हमने 100 एंटर करनी है तो यहां पर देखें 330 minus 0.30 और into 100 आ गया हमारा जो marketing clearing level है उस पे हमारी जो price है वो 100 है और जो हमारी quantity है वो 300 है यह हमारी demand change होने से पहले की situation आ गई और इस तरीके से हमारी जो requirement number one है या है वो complete हो जाती है इसके बाद दोस्तों बारी आती है requirement number B की इसमें क्या दिया गया है find the market clearing level of quantity and price of lemon after demand chain कि जब हमारी जो है demand change हो जाती है तो उस वक्त हमारा जो market clearing level है वो क्या आएगा दोस्तों इसके साथ मैं आपको बताता चलूँ के मेरा एक और YouTube channel है जिसका नाम 24 hour seven teachers a line है इसके उपर आपके जो मुश्किल सब्जेक्ट हैं तकरीबन को 20 subjects मैंने लिए हैं उनके lectures मैंने record करके रखे हैं उसमें economics के भी lecture कुछ शामिल है तो आप लोग 24 hour seven teachers a line को जरूर विजट करें उसका जो URL है आपको इस video की description में मिल जाएगा और वहां पे जो economics के lecture available हैं आप उन से जरूर साइदा उठाएं वह आपके इस यह 402 के तो नहीं है लेकिन इस यह 401 के हैं लेकिन आपके जो कुछ topics हैं जैसे equilibrium या market clearing level है इस topic के उपर भी है यानि demand है supply है इनके उपर मेरे lectures बने हुए है तो आपने topic wise जो है वहां से सर्च करके इस course के लिए आप उन lectures उसे साइदा उठा सकते हैं दोस्तों इसको भी हमने वैसे solve करना है जैसे हमने point A को solve किया और सिरफ हमने जो demand equation है वो change कर लीनी है तो यहां पे qd is equal to qf अब देखें हमारी जो qd है वो 350 minus 20p हो गया पहले जो है यहां पर 30p था आप जो है वो 20p हो गया लेकिन हमारी जो supply वाली equation है यानि कि 260 plus 40p point 40p वो भी रहेगी तो हम जो है वो अपनी equation को put करते हैं values को 350 minus point 20p equals 260 plus point 40p तो यहां पे देखें 300 आ गया और minus 260 आ गया इसके बाद equal आ गया point 40p और point 20p तो यह देखें हमारे पाफ इस side पे 90 आ गया और दूसरी side पे जो है हमारे पास point 60 पी आगा अब हमने point 60 को जो है वो खतम करना है तो खतम करने के लिए दोनों साइट पे जो है point 60 से जो है वो divide कर देंगे तो जब हमने नवे को तक्सीम किया point 5 के साथ तो हमारे पास जो answer है वो 150 आ गया तो यही हमारी market clearing level price है जो के 150 है इसी तरह हमने जो है वो quantity अगर find करनी है तो यह जो price है किसी भी equation के अंदर put कर लें चाहे तो quantity demand के अंदर चाहें तो quantity supply के अंदर जवाब हमारा same आएगा तो मैंने जो है यहां पे value put की है quantity demand वाली equation के अंदर 350 minus point 20 P के हवाली value के अंदर 350 minus 20 और P की जगह पे है जो है वो 150 उसकी value मैंने लिक दिया तो जब हमने 150 को multiply किया है point 2 के साथ तो हमारा जो जवाब है वो 30 आ गया तो जब हमने 350 में से 30 को minus किया तो हमारा जो जवाब है वो 320 आ गया और यही हमारी जो है वो quantity है 320 तो दोस्तो हमने जो है वो market clearing level जो है वो find out किया जिसके हमारी जो price है वो 150 है और हमारी जो quantity है वो 320 आ गई और इस तरीके से हमारी इस assignment की requirement number 2 है या B है वो complete हो जाती है इसके बाद हमारी इस assignment की आती है आखरी requirement जिसके अंदर हम लोगों ने करना किया है find out the price elasticity of demand of lemon and initial equilibrium price and quantity हमने जो है वो price elasticity of demand जो है वो calculate कर दी है अब हम लोग क्या करेंगा हमारी पाद दो किसम की demand है एक before change है और एक after change है तो दोस्तों इसके solution की जानिब बढ़ते हैं तो यहां पर देखें हमने सबसे पहले जो of demand का जो कि है percentage change in price कि हमारी जो price के अंदर तब्दीली आई है उसको हमने percentage के अंदर महियर कार लेना with respect to the percentage change in demand यहीं जो है वो हमारा price elasticity of demand का formula के percentage change in price और divided by percentage change in demand अब हम लोग जो है वो सबसे पहले find out करेंगे percentage change in price और फिर हम लोग find out करेंगे percentage change in demand तो फिर हम जो है वो अपनी price elasticity of demand जो है वो calculate कर सकते हैं तो सबसे पहले हम perfect change in price find out करते हैं इसका formula क्या है इसका formula यह है कि आपकी new price minus आपकी old price और divided by आपकी old price तो यहां पर देखें 150 जो है वो हमारी new price थी उसके बाद जो है हम लोग ने hundred जो है वो old price ली और divided by 100 जो है वो हमारी old price आ गई उसको आमने multiply by 100 करना है तो हमने 150 में से 100 जो है वो minus किया तो हमारे पास 50 रह गया 50 को हमने divide करना है 100 से और फिर हमारे पाँ 0.5 आ जाएगा परफंटेज चेंज इंग कोंटेटी फाइंड आउट करने के लिए देखें वही फॉर्मुलया 320 यानि के निव आपकी कॉंटेटी माइनस ओल कॉंटेटी 300 और मुल्टिप्लाइब राइंड तो जब हमने 320 में से 300 को माइनस किया तो 20 आ गया 20 को डिवाइड के 300 के साथ तो हमारे पास आ गया उसको मल्टिप्लाइए किया 100 तो हमारे पाफ 6.66 परफंट चेंज आ गया और परफंटेज चेंज इन डिमांड भी आ गया अब हम लोग यह वैल्यू वह पूट करेंगे अपनी प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड वाले फार्मूला के अंदर यानि परसंटेज चेंज इन प्राइस विद इस्टेक्ट तो परसंटेज चेंज इन डिमांड तो यहां पर देखें 50% divided by 6.66% तो यह हमारे पास जो है वो 7.50% जो है वो मारे पास प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आ गए इस तरीके से जो है वो हमारी रिक्वार्मेंट नमबर जो 3 है यह सी है वो भी कम्प्लीट हो जाती है तो दोस्तों यह थी हमारी असाइनमेंट ECO 402 की उमीद ह आप लोगों को आइडिया जो है वो मिल गया होगा दोस्तों आखिर में मैं फिर यही कहूंगा कि www.youtube.com slash teachers online for you पे जरूर जाए और वहां पे जो मेरे lectures available है economics के भी हैं और मुख्ली subject के हैं उन से आप जरूर फाइदा उठाएं दोस्तों मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ य अधिये अला हाफिव